गुड मॉर्निंग एब्रिवन आज हमें अपने किराय के रूम पे जो कि शायद मैं यहां से जाने वाली हूँ तो हम कुछ दिनों में छोड़ देंगे तो मैं आपको दिखाती हूँ अपने रूम का हाल सुबह सुबह कल तो मैंने अपना रूम क्लीन किया था पर अभी ही मैं दिखाती हूँ कि अभी इसकी हलत क्या है क्योंकि हमारे पास सर्फ एक रूम है जहां पर हमारा किचन भी नहीं है, ऑर हमारा दहने का भी है, तो ये हैं नीचे जो वाला पॉर्शन है जो कि ये सारी बुक्स मेरे बहाई के लाई हुई है आप देख सकते हैं इसमें अच्छी बुक्स है इसमें उपनिसद होंगे इसमें श्रीमत भागत गीता होंगी और इसमें स्थेपेंस वाली बुक्स वोंगी नोबल्स वगरा होंगे तो यह हमारा बुक्स का कलेक्शन है आदी बुक्स बैट के नीचे डाल रखी है और उपपर यह पूरा यह है रूम और यह है हमारा कीचन जो कि मैंने कल साफ कर रखा है और यह हमारे पास मटका यह मटकी के वजिसे हमारा पानी पीना बहुत सही हो रहा है आजकल बहुत बहुत थंडा पानी हो जाता है मटके में अगर आप लोग भी रेंट पे रह रह रहे हैं तो आप मटका ही मटका ही लीजिए मतलब और यह हमारा बैट जो कि अभी पूरा गंदा हुआ पड़ा है और मुझे कपड़े फूल करने का भी टाइम नहीं हुआ है तो मेरे जाते हैं तो गाइस है मेरे फाइक बड़े तो मैंने उसके लिए आज बना रखे कचोरिया और वहां पर बंदी क्योंकि विगन है तो उसके लिए बन रही है चाई बिना दूद वाली और इलाइची वाली गाइस यह मेरा एंड़ सभाई यह कह रहा है कि मैं टैग भी आज पर देखे बन गए हमारे ब्लेक टी और एक खार रहा है कचोरिया तो गाइस अभी मेरा भाई दीदी के आ गया हुआ था तो दीदी ने मेले खाना भीजवा दिया है तो देखते हैं और एक चावल है इसमें कुछ रखे चत्मी रा लगई है ऐसे इसमें उसने बिजव अब ये दाल तो बस मेरा हो गया भी दिन का खाना तो आपको मेरी वीडियो पसंद आती होंगी तो चैनल को लाइक करिए सब्सक्राइब करिए और कमेंट करना ना भूले थैंक यू